Hello learners, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. This is me Arjita and आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi में हुए आज से दो साल पहले कम्युनल राइट्स के बारे में। तो आज से कुछ सालों पहले, आज से दो साल पहले एंटी सीएए को लेके, कुछ हेट स्पीचेस वगैरह को लेके आपके Delhi का जो नॉर्थ ईस्ट एरिया है वहाँ पे आपके कम्युनल राइट्स हुए थे। हिंदू मुस्लिम के बीच में बहुत सारा आपका लड़ाई झगड़ा देखा गया था, पब्लिक प्रॉपर्टी को बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ था, साथ ही साथ बहुत से लोग घायल हुए थे और बहुत से लोगों की जानें भी गई थी। इस कम्युनल राइट के ऊपर आपकी एक कमेटी बनाई गई थी और उस कमेटी ने फाइनली अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी है, उसमें ये बताते हुए कि वो किन किन लोग हैं जिनकी वजह से ये riots हुए गए या फिर वो कौन लोग हैं जिनकी वजह से इन riots को, इन दंगों को होने से रोका जा सकता था, लेकिन उन्होंने सही टाइम पे सही तरीके से एक्ट नहीं किया, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज आपका यहाँ पे पहुंचा और इतने सारे लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा इंजुरी वगैरह पहुंचाई गई। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में। But before we start with the session, please make sure कि अगर आपने अभी तक हमारे साथ Telegram, Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप अवेलेबल हो, please make sure that you connect with us, ताकि जब भी कोई वीडियो डाला जाए, किसी भी एग्जाम से रिलेटेड कोई अपडेट हो, कोई नोटिफिकेशन हो, आप इनमें से किसी भी चीज़ को यहाँ पे मिस आउट ना करें। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके delhi riots का 2020 में जो हुए थे नॉर्थ ईस्ट एरिया में Delhi में, इसकी क्या रिपोर्ट आपकी सबमिट की गई है और कमेटी ने किन किन लोगों के ऊपर यहाँ पे ब्लेम डाला है कि इनकी वजह से ये riots यहाँ पे हुए थे या फिर सिचुएशन को ये क्यों यहाँ पे संभाल नहीं पाए। तो रिपोर्ट जो है वो आपकी रिलीज की गई है बाय सिटीजन्स कमेटी, ठीक है। इस कमेटी में आपके सुप्रीम कोर्ट के कुछ फॉर्मर जजेस, यानी जो सुप्रीम कोर्ट में आपके जजेस रह चुके हैं वो लोग, साथ ही साथ आपके कुछ रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स यानी कुछ आईएएस ऑफिसर्स भी आपके इस कमेटी आ, का पार्ट थे जिन्होंने रिपोर्ट यहाँ पे सबमिट की है। और इन सारे लोगों ने मिलकर ये इंडिकेट किया है अपनी इस रिपोर्ट में कि Delhi पुलिस, आपकी जो union ministry of home affairs है वो, और आपकी Delhi गवर्नमेंट, ये तीन लोगों को ब्लेम किया जा सकता है जो आपके कम्युनल राइट्स हुए थे in the month February 2020 north east Delhi में, कि किस तरीके से ये फेल हुए सिचुएशन को हैंडल करने में, सिचुएशन को यहाँ पे संभालने में। कमेटी के लोगों की अगर हम बात करते हैं तो देखो, रिपोर्ट का नाम है यहाँ पे uncertain justice, a citizens committee report. North east Delhi में जो आपके वायलेंस हुए थे उसके बारे में ये रिपोर्ट आपकी सबमिट की गई है। कमेटी के लोग यहाँ पे कौन कौन थे, तो आपके सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर जज जस्टिस मदन बी लोकुर सुप्रीम कोर्ट के एक्स जज रह चुके हैं, जस्टिस एपी शाह ex chief justice Delhi high court, justice R S Sodhi ex Delhi high court जज, justice Anjana Prakash ex Patna high court जज और आपके former union home secretary G K Pillai जो कि फॉर्मर आईएएस रह चुके हैं। ये सारे लोग आपके इस कमेटी का पार्ट थे जिन्होंने ये रिपोर्ट यहाँ पे सबमिट की है। अब सबसे पहले अगर हम बात करें कि इन्होंने Delhi पुलिस के बारे में क्या कहा है, यानी Delhi पुलिस की आपके इस, इन riots को हैंडल करने में क्या लापरवाही देखी गई थी, तो यहाँ पे कमेटी का ये कहना है कि जो आपके हेट स्पीचेस बोले जा रहे थे, यानी कम्युनल वायलेंस करने के पीछे, एक दूसरे को भड़काने के पीछे जो हेट स्पीचेस आपकी बोली गई थी, बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स ने यहाँ पे हेट स्पीचेस दी थी जिसकी वजह से ये कम्युनल राइट्स आपके देखे गए थे। तो इन हेट स्पीचेस को रोकने में यहाँ पे Delhi पुलिस का कोई भी हाथ नहीं रहा है। Delhi पुलिस यहाँ पे फेल हो गई थी इन हेट स्पीचेस को यहाँ पे कंट्रोल करने में। साथ ही साथ कमेटी का यहाँ पे ये कहना है कि बहुत सारी जगहों पे ऐसा देखा गया था कि पुलिस खुद उन लोगों की मदद कर रही थी जो यहाँ पे दंग, आ, आपके riots वगैरह करवा रहे थे, दंगे वगैरह करवा रहे थे। पुलिस खुद पार्टिसिपेट कर रही थी मुस्लिम्स के ऊपर यहाँ पे अटैक करने में। वो लोग जो आपके एंटी सीएए प्रोटेस्ट में थे, यानी सीएए के प्रोटेस्ट यहाँ पे चल रहे थे, उनके ऊपर भी अटैक करने में पुलिस के कुछ लोगों का हाथ देखा गया था। साथ ही साथ जो आपके रिलीजियस साइट्स थी, यानी जो मस्जिद वगैरह पे भी अटैक हुए थे आपके इस Delhi riots के दौरान, उन सब में भी देखा गया है, बहुत सारे आई विटनेसेस हैं, मीडिया में दिखाया गया था। और जिन लोगों के अगेंस्ट यहाँ पे जो लोग यहाँ पे अफेक्ट हुए थे इन riots के दौरान, उन सब ने यहाँ पे ये देखा है कि Delhi पुलिस के भी कुछ लोग यहाँ पे ये अटैक करने में इन्वॉल्व थे, यानी भीड़ का हिस्सा ये खुद भी थे। तो बहुत सारी आपकी इंफॉर्मेशन इस चीज के ऊपर अवेलेबल है कि आ, पुलिस ने किस तरीके से एक तरीके से ढिलाई देते हुए, प्रॉपर तरीके तरीके से एक्ट यहाँ पे नहीं करते हुए कहीं ना कहीं ये वायलेंट सिचुएशन में यहाँ पे एक्ट किया है। तो कमेटी का यहाँ पे ये कहना है कि इस चीज के ऊपर भी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए कि कैसे पुलिस खुद उन लोगों के साथ इन्वॉल्व थी जो यहाँ पे riots वगैरह करवा रहे थे और कैसे उस चीज के ऊपर यहाँ पे प्रॉपर एक्शन आपका आ, नहीं लिया गया। उसके बाद कमेटी ने यहाँ पे ये बोला है कि फरवरी ट्वेंटी फोर्थ जिस दिन आपके ये मेन riots यहाँ पे चालू हुए थे, पुलिस को यहाँ पे देखा गया था कि आप एंटी सीएए प्रोटेस्ट साइट्स के ऊपर अटैक कर रहे थे जो कि चांद बाग के साइड में सिचुएटेड है। आपने लोगों के टेंट्स के ऊपर आंसू गोले के हमले किए, यानी कि टीयर गैस आपने फेंका। प्लस पुलिस यहाँ पे खुद लोगों को इंकरेज कर रही थी कि आप जो है मुस्लिम्स के ऊपर यहाँ पे पत्थरबाजी वगैरह करिए, पत्थर वगैरह फेंकिए, ठीक है। बहुत सारे मुस्लिम लोगों के घर और स्टोर्स भी खराब करने के पीछे, उनको तोड़ने फोड़ने के पीछे भी Delhi पुलिस के लोग भी उसमें आपके इन्वॉल्व थे। प्लस यहाँ पे पुलिस ने एक पर्सन फैजान, जिनकी डेथ भी हो गई थी इस दिल्ली riots के अंदर, उनकी डेथ में यहाँ पे कहीं ना कहीं पुलिस का भी हाथ था कि पुलिस ने किस तरीके से बहुत बुरी तरीके से उस आदमी को मारपीट करके पुलिस ब्रूटैलिटी वगैरह दिखा के यहाँ पे जो है वो एक्ट किया है। तो पुलिस के ऊपर जो है आपके कमेटी के ये कुछ ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे रहे हैं। साथ ही साथ कमेटी ने ये भी बोला है कि इस कम्युनल रायट से रिलेटेड Delhi पुलिस ने इन टोटल आपकी 758 एफआईआरs वगैरह फाइल की थी कि भाई 758 एफआईआरs आपके फाइल की गई थी उन लोगों के अगेंस्ट जिनका कुछ ना कुछ रोल रहा है आपके इस कम्युनल इन कम्युनल riots के इन्वॉल्वमेंट में। अब यहाँ पे उन्होंने बोला है कि पुलिस ने उन लोगों के अगेंस्ट कोई इन्वेस्टिगेशन ही नहीं किया जिनकी वजह से ये कम्युनल riots आपके स्टार्ट हुए थे, जिन्होंने हेटफुल स्पीचेस दी जिसकी वजह से लोग भड़के, लोग प्रोवोक हुए, लोग इंस्टिगेट हुए, उनके अगेंस्ट यहाँ पे पुलिस ने किसी भी तरीके का आपका इन्वेस्टिगेशन किया ही नहीं है, जो जड़ थे जिनकी वजह से ये पूरा वायलेंस आपका स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पे कमेटी का ये कहना है कि एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जो पुलिस ने भी यहाँ पे किया है उन लोगों के अगेंस्ट जिनके अगेंस्ट एफआईआर फाइल हुई थी, पुलिस का खुद का इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे बहुत ज्यादा गलत रहा है। यानी जो एक कनेक्शन पुलिस को यहाँ पे बिठाना चाहिए था उन लोगों के बीच में जो इस वायलेंस के पीछे आ, के मेन रोल थे, जिनकी वजह से ये वायलेंस आपका पूरा यहाँ पे स्टार्ट हुआ था, जिन्होंने ये वायलेंस सिचुएशन वहां पे पैदा की हेट स्पीचेस वगैरह करके, और जो वायलेंस वहां पे देखा गया, तो इनके ऊपर उसकी कोई लाइबिलिटी, कोई गिल्ट ही नहीं डाला गया है। इतना ज्यादा फॉल्टी यहाँ पे Delhi पुलिस का इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे रहा है। तो कमेटी का यहाँ पे यही रिकमेंडेशन रहा है कि एक इन्वेस्टिगेशन किया जाना चाहिए इस चीज के ऊपर कि Delhi पुलिस ने इस तरीके का फॉल्टी इन्वेस्टिगेशन वहां पे क्यों किया है, और Delhi पुलिस के खुद के जो लोग इन लोगों के साथ riots में देखे गए थे, इन सारी चीजों के ऊपर यहाँ पे एक इन्वेस्टिगेशन आपका करवाया जाना चाहिए। दूसरा ब्लेम जो कमेटी ने डाला है वो है आपके मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के ऊपर कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने भी कितनी ज्यादा लीनियंसी दिखाई थी यहाँ पे सिचुएशन को हैंडल करने में। तो कमेटी का यहाँ पे ये कहना है कि Delhi पुलिस जो है, Delhi पुलिस का पूरा कंट्रोल आपके मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के पास था। जो आपके सेंट्रल पार्लियामेंट के फोर्सेस हैं उनका कंट्रोल भी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर था, फिर भी इस कम्युनल वायलेंस को रोकने में आपकी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यहाँ पे कुछ भी नहीं कर पाई। 24 और 25 फरवरी जब आपके ये वायलेंस वगैरह यहाँ पे चल रहे थे, ठीक है, तो ऐसा बोला जा रहा था, सरकार भी आया कि यही बोल रही थी कि हाँ सिचुएशन पूरी कंट्रोल में है, कोई बहुत ज्यादा डैमेज नहीं हो रहा है, लेकिन कमेटी का ये कहना है कि जो ऑन ग्राउंड रियलिटी थी वो इससे कहीं ज्यादा अलग थी, सिचुएशन आपकी बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं थी, बहुत ज्यादा खराब थी। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कहीं ना कहीं इस तरीके से दिखाया कि सिचुएशन कंट्रोल में है, बट वो एक्चुअल में कंट्रोल में नहीं थी। बहुत सारे पुलिस स्टेशन, यानी कि उन पुलिस स्टेशन में जिनके आसपास आपके ये वायलेंस हो रहे थे, उन्होंने यहाँ पे रिक्वेस्ट भी की काफी ज्यादा कि हमें और ज्यादा पुलिस मैन की यहाँ पे जरूरत है, क्योंकि अभी जितने पुलिसमैन यहाँ पे हैं उतने काफी नहीं है सिचुएशन को यहाँ पे संभालने के लिए। बार बार ये रिक्वेस्ट करने के बाद भी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने यहाँ पे कोई भी एक्शन नहीं लिया था। बार बार वो कॉल कर रहे थे कि हमें और ज्यादा पुलिस फोर्स की जरूरत है, यहाँ पे और ज्यादा लोगों को भेजा जाए सिचुएशन को अंडर कंट्रोल लाने के लिए, लेकिन यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इस पे भी कोई भी एक्शन आपका नहीं लिया था। तो कमेटी ने यहाँ पे यही कंक्लूड किया है कि ये आपकी केंद्र सरकार, ministry of home affairs, central government का फेलियर है यहाँ पे कि आप इस कम्युनल वायलेंस की सिचुएशन को ठीक से कंट्रोल नहीं कर पाए, इतनी ज्यादा जो है पावर्स और इतनी ज्यादा पुलिस फोर्स आपके होने के पास भी। इसके बाद तीसरा ब्लेम जो कमेटी ने आपका डाला है that is on Delhi government, ठीक है। Delhi गवर्नमेंट को उन्होंने यहाँ पे ये बोला है कि आप दोनों ग्रुप्स को जिनके बीच में ये कम्युनल वायलेंस आपका हो रहा था, उनके बीच में आप उनको समझाने की कोशिश कर सकते थे, आप एक तरीके का उनके बीच में मीडिएशन कर सकते थे, लेकिन Delhi गवर्नमेंट ने भी यहाँ पे उस मीडिएशन को करने की कोशिश नहीं की। साथ ही साथ वो लोग जो इस कम्युनल राइट में अफेक्ट हुए, वो लोग जिनकी जानें गई, उनकी फैमिलीज, वो लोग जो जिनकी प्रॉपर्टी को यहाँ पे डैमेज हुआ, वो लोग जिनको घायल किया गया, जिनको इंज्योर वगैरह किया गया, कमेटी ने यहाँ पे बोला है कि Delhi गवर्नमेंट ने उन लोगों को भी प्रॉपर और एडिक्वेट कॉम्पनसेशन और रिलीफ अभी तक नहीं दिलवाया है। वो लोग अभी भी कॉम्पनसेशन और रिलीफ के लिए भटक रहे हैं, बार बार सरकार के पास जाते हैं, लेकिन अभी भी उस पर कोई डिसीजन नहीं लिया गया है। यानी प्रॉपर तरीके से रिलीफ कॉम्पनसेशन जो उनको मिलना चाहिए था, वो लोग जो इस वायलेंस का पार्ट थे, जिनको कहीं ना कहीं इस वायलेंस से बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचा है, उनको भी Delhi गवर्नमेंट अभी तक प्रॉपर जो है कॉम्पनसेशन वगैरह नहीं दिलवा पाई है, जो भी हार्म उन्होंने सफर किया है उसके लिए। तो ये तीन आपके ग्रुप्स हैं जिनको कमेटी की रिपोर्ट में ब्लेम किया गया है कि कैसे Delhi पुलिस के पार्ट पे, उसके बाद आपकी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के पार्ट पे, साथ ही साथ आपके Delhi गवर्नमेंट के पार्ट पे यहाँ पे एक लीनियंसी देखी गई, जिसकी वजह से इतनी ज्यादा सिचुएशन बिगड़ गई। टाइमली अगर यहाँ पे एक्ट किया जाता तो सिचुएशन को संभाला जा सकता था। जो इतना ज्यादा बड़े लेवल पे आपका ये कम्युनल वायलेंस यहाँ पे हुआ, कम्युनल riots आपके यहाँ पे हुए, उनको रोका जा सकता था। इतना ज्यादा पब्लिक डैमेज, इतना ज्यादा लोगों को नुकसान होने से यहाँ पे बचाया जा सकता था अगर एक टाइमली एक्शन हम ले लेते। आखिरी और चौथा ब्लेम जो कमेटी ने आपके डाला है वो है न्यूज चैनल्स के ऊपर, ठीक है, कि जब ये पूरा इवेंट आपका Delhi के अंदर हो रहा था और जितने न्यूज चैनल्स, कुछ न्यूज चैनल्स का तो उन्होंने नाम भी लिया है, रिपब्लिक टीवी, टाइम्स नाउ, आज तक, जी न्यूज, india टीवी, रिपब्लिक भारत, ठीक है, ये सारे न्यूज चैनल्स जो इस इवेंट को कवर कर रहे थे Delhi के अंदर जब ये riots वगैरह हो रहे थे, तो कमेटी ने बोला है कि जिस तरीके के प्रोग्राम इन न्यूज चैनल्स पे चलाए जा रहे थे उन riots को कवर करने के लिए, वहां पे भी बहुत ज्यादा एंटी मुस्लिम हेट्रेड दिखाया जा रहा था, वहां पे भी बहुत ज्यादा कम्युनल हेट्रेड पैदा करने की कोशिश की जा रही थी, मुस्लिम्स को बहुत ही बुरी लाइट में वहां पे दिखाने की कोशिश आपके की गई है, मतलब बहुत ही ज्यादा हेट्रेड वहां पे बिल्ड करने की कोशिश की गई थी। तो ये जो सीएए के अराउंड आपके पूरे प्रोटेस्ट वगैरह चल रहे थे, एंटी सीएए जो आपका लॉ लाने की कोशिश की गई थी, इसको भी कहीं ना कहीं हिंदू वर्सेस मुस्लिम करके दिखाया गया, जिसकी वजह से वो कम्युनल वायलेंस आपका और ज्यादा ट्रिगर्ड अप हो गया और कहीं ना कहीं मुस्लिम कम्युनिटीज को डेलिबरेटली सिर्फ इसलिए कि वो सीएए के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनको भी डेलिबरेटली यहाँ पे बहुत ही बुरी लाइट में दिखाने की कोशिश की गई, बहुत ही नेगेटिव साइड उनका दिखाने की कोशिश की गई, जबकि ऐसा था नहीं। तो चौथा ब्लेम यहाँ पे जो डाला गया है वो आपका डाला गया है किसके ऊपर, आपके न्यूज चैनल्स के ऊपर। तो ये थी कमेटी की रिपोर्ट जो कि आपके बनाई गई थी एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए Delhi में जो आपके riots हुए थे, और कमेटी की जो भी फाइंडिंग्स रहे हैं, जो भी कंक्लूजन्स रहे हैं कि किसके पार्ट पे क्या फॉल्ट था, किस तरीके से सिचुएशन को हैंडल किया जा सकता था बट नहीं किया गया, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, जो भी इंफॉर्मेशन मैंने शेयर की वो आपको समझ में आया है, then do press the like button, do share the video as much as you can, and channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Plus if you are a judiciary aspirant, अगर आप आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो you can also come and enrol for the StudyIQ Judiciary courses. यहाँ पे आपका जो भी टारगेट स्टेट है उसके बेसिस पे आप कोर्स के लिए एनरोल कर सकते हो। हर स्टेट का एक स्पेसिफिक यहाँ पे कोर्स भी आपको मिल जाता है जिसके अंदर उस स्टेट में पूछे जाने वाले सारे मेजर सब्जेक्ट्स, माइनर सब्जेक्ट्स, ठीक है, Local Laws आपके हो गए, जजमेंट राइटिंग है, मेंस आंसर राइटिंग है, लीगल Current Affairs है, जीके है, सारी चीजें आपको कवर करवाई जाती हैं बहुत ही कम नॉमिनल प्राइस के अंदर, ठीक है। So So guys, with that we come to the end of the session. Thank you so much once again for watching the video. Take care, all the best for your preparation. Bye bye.